हेलो जी, राम राम जी, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। अभी लगभग शाम के पाँच बज गए हैं और वही बस डेली की रूटीन। अभी मैं करूँगी खाने की तैयारी। और ये देखिए रितिका पर आज सिलाई का भूत सवार हो गया है, तो ये लगी हुई है अपना सूट सीने में। कटाई वैसे हम दोनों माँ बेटी ने मिलकर की है। थोड़ी बहुत सिलाई मुझे आती है, इतनी ज़्यादा नहीं आती है। पहले मैं मेरे ब्लाउज वगैरह सिल लेती थी, अभी मैंने छोड़ दिए हैं चार पाँच साल से। इतना ज़्यादा टाइम नहीं मिलता तो मैं सिलाई करती नहीं, और कोई भी काम हम छोड़ देते हैं तो फिर हमें आता भी नहीं है, भूल जाते हैं। तो आज तो हमने फ़ोन में से देख कर ही एक इसका सूट कट किया है और वो कल सिल कर देखेंगे कैसा बनेगा। के काट लिया इतने हो बाजू, तेरा दिमाग लगाया है इतना दिमाग क्यों लगाया था तन तेरा?
और फालतू हो रहा था।
फालतू हो रहा था।
और
तो अभी सबसे पहले तो हरा धनिया तोड़ लेते हैं और बाकी की तैयारी करूंगी मैं बाद में। और आज खाने में मैं बनाने वाली हूँ आलू की सब्जी और pyaz ki kachori. और ये देखिए अभी हमारे यहाँ हरा धनिया काफ़ी अच्छा हो गया है। तो ये देखिए अभी सब्जी मैंने बना ली है, इसमें से थोड़ा सा धनिया तो मैं डाल देती हूँ सब्जी में, और बाकी काम जो pyaz ki kachori की जो पिट्ठी बनाकर तैयार करेंगे उसमें डालेंगे। तो अभी सब्जी को ढककर रख देते हैं। और ये देखिए प्याज मैंने पहले छील ली थी और उसके बाद फिर धोकर छलनी में डालकर छोड़ दी। और चूल्हे में आँच मैंने जलाकर छोड़ दी थी क्योंकि आँच को सिलकने में भी थोड़ा सा टाइम लग जाता है। तो ये देखिए अभी आँच अच्छी तरह से जल उठी है। तो अभी चूल्हे पर मैंने कढ़ाई रख दी है। पहले पिट्ठी में डालने के लिए मसाले भून लेते हैं। तो अभी ये देखिए डेढ़ चम्मच तो मैंने जीरा ले लिया है, डेढ़ चम्मच धनिया और एक चम्मच से थोड़ी सी ज़्यादा सौंफ ली है। तो अभी इन्हें भून लेते हैं।
तो अभी ये देखिए मसाले मेरे हल्के हल्के भुन गए हैं और ज़्यादा नहीं भुनेंगे, बस हल्के हल्के ही भूनते हैं। अभी कढ़ाई को मैं उतार देती हूँ नीचे और चूल्हे पर रख दूँगी दूध गर्म होने के लिए, और तब तक हम कचौरियों के लिए पिट्ठी बनाकर तैयार कर लेते हैं। और मसाले हम भून कर डालते हैं तो पीस भी जल्दी जाते हैं, और जो प्याज की हम कचौरी बनाते हैं उसमें तो भून कर ही डालते हैं। तो वो मसाले मैंने रख दिए हैं ठंडे होने के लिए, और तब तक ये प्याज घियाकस में से निकाल लेते हैं। वैसे बिल्कुल बारीक बारीक तो मुझसे कट भी नहीं होती हैं, और घियाकस में से निकाल लेते हैं तो ज़्यादा अच्छी रहती है। पर सर्दियों में प्याज पता नहीं कैसी आने लगती है, इतना ज़्यादा जलजलाहट होता है कि आंखों से आंसू टपकने लगते हैं। गर्मियों में हम प्याज काटते हैं तो इतनी आंखों में नहीं लगती हैं, और सर्दियों में तो पता नहीं है प्याज पुरानी होने के बाद कैसी हो जाती हैं, बहुत ही ज़्यादा जलजलाहट हो जाता है इनमें। तो ये देखिए अभी ये जो मैंने सौंफ और धनिया भुने थे ये अच्छी तरह से ठंडे हो गए हैं। तो अभी इन्हें हल्के हल्के पीस लेते हैं, दरदरे पीसे थे मैंने, बिल्कुल बारीक नहीं पीसे थे। तो अभी ये मसाले तो मैंने पीस लिए हैं, और अभी मैं छोटा सा मैंने अदरक का टुकड़ा लिया है और चार पांच हरी मिर्च ली है, इन्हें भी सिलबट्टे पर पीस लेते हैं। इन्हें भी मैं दरदरा ही पीसूंगी, आप चाहें तो इमाम दस्ता में कूट भी सकते हैं, पर मेरा जो इमाम दस्ता उसमें मैं अदरक कूटती हूँ चाय में डालने के लिए, तो इसलिए मैं मिर्च वगैरह उसमें अभी नहीं कूटती हूँ। गर्मियों में तो फिर भी कूट लेती हूँ, अभी सर्दियों में तो अदरक चाय में डालनी स्टार्ट कर दी है, तो अभी उसमें लहसुन वगैरह कुछ भी नहीं कूटती हूँ मैं। तो ये देखिए अभी मैंने अदरक और हरी मिर्च को भी पीस लिया है। और अभी मैंने ये दो चम्मच तेल गरम कर लिया है। इसमें सबसे पहले मैंने डाला है एक चम्मच जीरा, उसके बाद फिर थोड़ी सी हींग डाली है, और जो मैंने हरी मिर्च और अदरक सिलबट्टे पर पीसी थी वो डाल दी थी। वो मसाले हल्के से भुनने के बाद फिर जो मैंने सिलबट्टे पर बाकी के मसाले पीसे थे वो डाल दिए हैं। और मसाले वो तो भुने बनाए थे, तो उनको बस तेल में मिक्स करने के बाद मैंने अभी ये प्याज डाल दी है। और प्याज को हम हल्का हल्का भून लेते हैं, ज़्यादा नहीं भूनेंगे। प्याज की जो हम कचौरी बनाते हैं उसके लिए प्याज हल्की हल्की भूनते हैं, ज़्यादा नहीं भूनते हैं। तो अभी प्याज मेरी हल्की हल्की भून गई है, तो अभी इसमें मैं एक चम्मच हल्दी डाल देती हूँ और एक चम्मच ही लाल मिर्च डालूंगी, क्योंकि कचौरी थोड़ी सी तीखी होती है तभी खाने में अच्छी लगती है। और आधी चम्मच मैंने नमक डाला है। तो अभी सभी मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं, और मिक्स करके अभी इन मसालों को भी एक बार भून लेंगे अच्छी तरह से। तो अभी मसाले और प्याज मेरी भुन गई थी, तो अभी इसमें मैंने आलू डाल दिए हैं। और आलू मैंने डाले हैं चार, छोटे छोटे आलू थे, ज़्यादा बड़े नहीं थे, बड़े बड़े आलू होते हैं तो दो डाल लेते हैं। और अभी इसमें मैंने थोड़ी सी एक चम्मच के आसपास कसूरी मेथी डाल दी है। और अभी आलू और कसूरी मेथी डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और अभी इसमें मैंने डाल दिया है एक चम्मच गरम मसाला, और जो मैंने हरा धनिया रखा था थोड़ा सा वो हरा धनिया डाल देते हैं। और एक नींबू का रस डालूंगी मैं, आप चाहें तो अमचूर भी डाल सकते हैं, पर नींबू से ज़्यादा खटास होती है और हमारे घर पर अमचूर रहता भी नहीं है, तो इसलिए मैं लगभग नींबू ही डालती हूँ। तो अभी ये सारे मसाले मिक्स करने के बाद अभी मैंने कढ़ाई को नीचे उतार लिया है और अभी इस पिट्ठी को अच्छी तरह से ठंडी कर लेते हैं।
और अभी पिट्ठी हमारी ठंडी होगी तब तक आटा गूँथ लेते हैं,
वैसे तो pyaz ki kachori मैदा से भी बनाई जाती है, पर मैं आज आटे से ही बनाने वाली हूँ, एकदम हमारे गांव के देसी स्टाइल में।
क्योंकि आटे की हम कचौरी या कोई भी चीज़ बनाते हैं तो वो थोड़ी सी हेल्दी होती है। तो अभी ये देखिए आटा मैंने छान लिया है और अभी इसमें भी मैं एक चम्मच के आसपास कसूरी मेथी डाल देती हूँ और एक चम्मच नमक डाल लेते हैं। अजवाइन वगैरह हम नहीं डालते हैं, आप चाहें तो अजवाइन भी डाल सकते हैं आपके घर में अगर सबको अजवाइन खानी पसंद है, पूरी वगैरह में डालते हैं तो, क्योंकि हमारे घर में अजवाइन डाल लेते हैं तो कोई भी पूरी या कचौरी नहीं खाता है। और अभी इसमें मैंने आधी कटोरी के आसपास सरसों का तेल डाल दिया है। रिफाइंड भी डाल लेते हैं, पर ये हमारा घर के सरसों का निकलवाया हुआ तेल है तो मैं खाने में यही इस्तेमाल करती हूँ। और आटा हमारा कुछ ऐसा होना चाहिए कि हम मुट्ठी बनाएं तो मुट्ठी बन जाए। अभी बिल्कुल थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटा गूँथ लेते हैं। तो ये देखिए आटा भी मैंने गूँथ लिया है और अभी बना लेते हैं कचौरी। और ये जो हम pyaz ki kachori बनाते हैं इसमें चकला बेलन का तो कोई काम नहीं होता, जैसे हम हाथ की रोटियां बनाते हैं वैसे ही हाथ से बनाकर तैयार करते हैं। तो ये देखिए पहले लोई बना लेते हैं और उसके बाद फिर इसको कटोरी की शेप दे देते हैं, ऐसे ही हाथ से ही। तो अभी ये देखिए लोई मैंने बनाकर तैयार कर ली है और अभी इसमें पिट्ठी डालकर और अंगूठे से हम पिट्ठी को दबाते रहेंगे और जो हमने ये लोई बनाकर तैयार की है इसको ऐसे गोल करते रहेंगे। और उसके बाद अगर ऊपर थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा आटा होता है तो उसको निकाल देते हैं, हाथ से ही थोड़ी सी बड़ी कर लेते हैं। बहुत ही आसान है ये pyaz ki kachori बनानी, जैसे हम आलू की बनाते हैं बस वैसे ही बनती हैं। तो अभी चूल्हे पर मैंने कढ़ाई रख ली है क्योंकि ये कचौरी फ्राई करने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है, बिल्कुल धीमी धीमी आंच पर फ्राई करते हैं। तो फिर मैंने सोचा कि साथ साथ बनती भी रहेंगी और पहले जो मैंने बना कर रखी थी वो परात में चिपक भी गई थी। और हम आराम से दो कचौरी फ्राई करते हैं तब तक दो कचौरी और बनाकर तैयार कर सकते हैं, क्योंकि बिल्कुल धीमी धीमी आंच पर फ्राई करते हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा ही टाइम लगता है। और मैंने ज़्यादा लाल नहीं की है क्योंकि कचौरी या पूरी हम ज़्यादा लाल कर लेते हैं तो फिर पूरी तो वैसे लाल लाल ही खाने में अच्छी लगती हैं, पर ये कचौरी हम ज़्यादा लाल कर लेते हैं तो फिर रखने के बाद थोड़ी सी और ज़्यादा लाल हो जाती हैं। तो ये जैसे हम मैदा की मट्ठी वगैरह बनाकर तैयार करते हैं वैसे हल्की सुनहरी सुनहरी सी फ्राई करते हैं। दो कचौरी मैंने बेलन से भी बनाकर देखी थी, पर हाथ से ज़्यादा अच्छी बनती है, बेलन से इतनी ज़्यादा अच्छी तरह से नहीं बनती है। तो अभी कचौरियाँ तो मैंने बना ली हैं और बाकी का जो आटा बच गया था उसकी मैंने बना ली थी फिर पूरियाँ। और आज मैंने थोड़ा सा तेल भी ज़्यादा डाला था और कसूरी मेथी डालकर आटा गूँथा था। आटा तो मैंने गूँथा था कचौरियों के लिए, पर बाकी का जो आटा बच गया उसकी मैंने पूरियाँ बनाई थी और ये पूरियाँ खाने में बड़ी ही अच्छी लगी। वैसे हम जो आटा गूँथ कर पूरियाँ बनाते हैं उससे तो खाने में बहुत ही अच्छी लगी। तो आप सब एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। वैसे सिंपल हम जो पूरी बनाते हैं उसमें और इसमें बहुत ही ज़्यादा फ़र्क है, बच्चों को भी बहुत पसंद आई। तो अभी मैं बना लेती हूँ पूरियाँ और बच्चे अभी लग गए हैं तैयारी में, क्योंकि खाने में थोड़ा बहुत भी कुछ अलग बनता है तो बच्चों को भूख लगाती है। तो सारा सामान बच्चे लेकर आ गए थे। तो चलिए अभी थाली लगा लेते हैं। तो आलू की सब्जी है, पूरी है और pyaz ki kachori है। और आज थाली भी मैंने नहीं लगाई है, रितिका ने ही लगाई थी थाली भी। और आज है हरियाणा दिवस, तो आप सबको मेरी तरफ से हरियाणा दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। आज मैं सुबह से सोच रही थी कि खाने में कुछ अलग बनाते हैं, कुछ स्पेशल बनाते हैं। पहले तो हमने सोचा कि पूड़े बना लेते हैं, सुबह से हमारा प्रोग्राम शाम को पूड़े बनाने का ही था, पर शाम होते होते हम पूड़े बनाने से pyaz ki kachori पर आ गए। तो ये देखिए थाली अभी हमारी लगी नहीं है, माँ बेटी दोनों लगे हुए हैं थाली लगाने में, क्योंकि आज मीठे में कुछ भी नहीं बनाया है, बस pyaz ki kachori है, पूरी है और आलू की सब्जी है। तो आप सब भी आ जाइए खाने के लिए। बनाने वाली तो थी मैं पूड़े या गुलगुले कुछ भी, पर बच्चों का मन था आज pyaz ki kachori खाने का, तो फिर मैंने सोचा कि चलो कचौरी ही बनाते हैं। तो ये दोनों बहन भाई बैठ गए हैं अभी खाने के लिए। तो चलिए आज के व्लॉग को तो यहीं पर ख़त्म करते हैं और फिर मिलते हैं एक नए व्लॉग के साथ। आप सबको मेरा व्लॉग कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और पसंद आए तो व्लॉग को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए राम राम।